नमस्कार साथियों, तो current affairs की इस क्लास में मैं सोनवीर मलिक आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों <coughs> उम्मीद है आपकी तैयारी बहुत बढ़िया चल रही है और धीरे धीरे करके वो और भी बेहतर होती हुई चली जाएगी, ठीक है। तो चलो शुरुआत करते हैं <coughs> कल के सवालों के साथ। कल का पहला सवाल था प्रोफेसर राम प्रोफेसर राम दरस मिश्रा बच्चों, ठीक है। प्रोफेसर राम दरस मिश्रा जो हैं उनकी कविताओं के किस संग्रह के लिए उन्हें प्रतिष्ठित <coughs> सरस्वती सम्मान मिला है? 2021 के लिए सरस्वती सम्मान मिला है। सरस्वती ये मान लो, ठीक है, सरस्वती सरस्वती सम्मान है ना, जिसे राम के दर्शन हो गए ये मान लो, उसे मिल गया भाई सरस्वती सम्मान, ठीक है। राम दरस मिश्रा को उनकी कविताओं के लिए, तो वो है मैं तो यहाँ हूं। क्या है उनकी कविताओं का संग्रह? मैं तो यहाँ हूं। सीधे सीधे सवाल जो आपसे सरस्वती सम्मान से पूछे जाएंगे, इसे कौन देता है? के के बिरला फाउंडेशन देता है। कौन बच्चों? के के बिरला फाउंडेशन देता है। इसकी शुरुआत 1991 से हुई। कब? 1991 से हुई बच्चों, ठीक है। और इस बार के लिए 2021 के लिए ये कौन सा था? इकतीसवां। मान लो साल ना पूछे तो आप कहोगे इकतीसवां जो सरस्वती सम्मान है वो किसे दिया गया, ठीक है। इकतीसवां सरस्वती सम्मान किसे दिया गया? इसमें पुरस्कार राशि आपसे पूछी जाएगी तो आप पंद्रह लाख रुपए बताओगे, शुरुआत पूछी जाएगी तो 1991 बताओगे बच्चों, ठीक है। हाल ही में किस तस्वीर ने world press photo of the year 2022 है ना, world press photo of the year 2022 का पुरस्कार जीता है? तो Kamloops residential school, Kamloops residential school जो है इस टाइटल वाली एक तस्वीर थी, उसने जीता है ये पुरस्कार बच्चों। और ये किस चीज की तस्वीर थी बच्चों? तो एक स्कूल था कोलंबिया में बच्चों, ठीक है। वहां पे क्या हुआ कि बहुत सारे बच्चे दुर्व्यवहार की वजह से, यानी उनके साथ अच्छा व्यवहार नहीं हुआ, उनके साथ उपेक्षा, उपेक्षा का मतलब है तिरस्कार करना किसी का, है ना, यानी कि जिन पे ध्यान ही ना दिया जाए, ठीक है बच्चों, जिन्हें ऐसे ही इग्नोर किया जाए, और बीमारी से मर गए थे दो सौ से, 200 से ज्यादा बच्चे, ठीक है। तो उनकी याद में उन बच्चों के जो कपड़े हैं ना ऐसे क्रॉस पे लटकाए हुए थे। किस पे? क्रॉस पे लटकाए हुए थे। उस तस्वीर को जो हमें ये पुरस्कार मिला है बेस्ट फोटो का, ठीक है, बेस्ट फोटो का पुरस्कार मिला है उस तस्वीर को। सेमीकंडक्टर मिशन का मार्गदर्शन करने वाली सलाहकार समिति के अध्यक्ष कौन है? तो देखो सेमीकंडक्टर पे जो समिति बनी है अश्विनी वैष्णव। अश्विनी वैष्णव क्योंकि रेल मंत्री तो हैं ही, इलेक्ट्रॉनिक्स और बच्चों IT मंत्री भी हैं। इलेक्ट्रॉनिक्स और IT मंत्री भी कौन है? अश्विनी वैष्णव हैं। इसलिए इनको बच्चों सेमीकंडक्टर का मार्गदर्शन करने के लिए एक जो सत्रह सदस्यों की सलाहकार समिति बनी है, कितने की? सत्रह की, उसका अध्यक्ष बनाया गया है बच्चों, ठीक है, उसके अध्यक्ष होंगे अश्विनी वैष्णव। अब ये जो है सेमीकंडक्टर मिशन क्या है? सेमीकंडक्टर मिशन जो है बच्चों वो इसके मामले में ये जो चिप होती है सेमीकंडक्टर नाम की, आत्मनिर्भर बनने का, क्या आत्मनिर्भर बनने का ये मिशन है बच्चों, ठीक है। और इसके लिए बच्चों कितने रुपए, कितने, ओहो इसका सेल में कुछ गड़बड़ है, इसका मतलब ना, वो दिल्ली पुलिस से क्लैश भी करे तो कोई दिक्कत नहीं है, दिल्ली पुलिस वाले बच्चे बाद में देख लेंगे इसे, ठीक है। अब पुलकित आ रही है आवाज? चलो चलो बच्चों, तो ये हो गया, ठीक है। पता नहीं सेल, शायद कोई सेल उसमें से खराब हो गया है, वरना तो अभी कल परसों ही डाले थे बच्चों। चलो तो शुरुआत करते हैं अगली। हाँ ये हो गए अपनी इलेक्ट्रिक वाहन, अपनी इलेक्ट्रिक वाहन नीति में ई साइकिलों को शामिल करने वाला, यानी ई साइकिल जो है वो भी इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक जो व्हीकल है, इलेक्ट्रिक जो व्हीकल है उस नीति में शामिल किए गए हैं। किसके द्वारा? दिल्ली सरकार के द्वारा बच्चों। किसके? दिल्ली सरकार के द्वारा किए गए हैं। और पांचवा सवाल मैंने आपसे पूछा था बच्चों कि हाल ही में किसने किताब not just a night watchman my innings with BCCI, जब बीसीसीआई में सब कुछ सही नहीं चल रहा था तो सुप्रीम कोर्ट ने एक समिति बना दी थी और उसमें उस समिति को बोला गया बच्चों प्रशासक समिति। उसके अध्यक्ष थे कौन बच्चों? विनोद राय, ठीक है। विनोद राय कौन रहे? विनोद राय, विनोद राय बहुत फेमस कैग रहे हमारे, ठीक है। विनोद राय हमारे बहुत फेमस कैग रहे हैं, जिन्होंने बच्चों वो टू जी स्पेक्ट्रम घोटाला, टू जी और जो कोल, कोयला वाला था कोल घोटाला, ये दोनों जो बहुत बड़े बड़े घोटाले जो है बच्चों, जिन्होंने क्या ये जो लेके आए सबकी नजरों में बच्चों, ठीक है, ये कैग रहे हैं भारत के। तो not just a night watchman my innings with BCCI किसने लिखी है? विनोद राय ने लिखी है। किसने? विनोद राय ने लिखी है बच्चों, ठीक है। चलो ये है विनोद राय। अगले सवाल पे चलते हैं जो कल का रिवीजन है हमारा।
कल का रिवीजन बच्चों, ICC player of the month जीतने वाली पहली भारतीय महिला क्रिकेटर, खुद से अटेम्प्ट करो तभी बेस्ट फायदा है इसका जब इसे खुद से अटेम्प्ट करोगे बच्चों। और बच्चों क्लास को ना अगर हो सके तो जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं उनके साथ शेयर कर दिया करो बच्चों, ठीक है। जब ज़्यादा संख्या में आप पढ़ोगे ना तो आपका पढ़ने में भी मन लगेगा और मेरा पढ़ाने में और ज़्यादा लगेगा, ठीक है। चलो, ICC player of the month जीतने वाली पहली भारतीय महिला क्रिकेटर कौन बनी है बच्चों, जल्दी बताओ। क्या ये बनी है, क्या ये, क्या स्मृति मंधाना? नहीं, हरमनप्रीत कौर बनी है। कौन? हरमनप्रीत कौर बनी है बच्चों, ठीक है। चलो सितंबर मंथ के लिए इनके साथ किसको? मोहम्मद रिजवान को भी है ना, मोहम्मद रिजवान को भी इनके साथ साथ ही अवार्ड मिला है। किसको? मोहम्मद रिजवान को भी। चलो अगला सवाल है, श्री महाकालेश्वर मंदिर मध्य प्रदेश के किस शहर में है? उज्जैन में है। इसका एक कॉरिडोर विकसित किया जाएगा, जैसे काशी विश्वनाथ धाम का जो है वाराणसी में किया गया बच्चों, उसके लिए 850 है ना, 850 बच्चों क्या है, 850 करोड़ रुपए का लगभग उस पर खर्चा आएगा बच्चों, ठीक है। इसके अलावा वहां जो रेलवे स्टेशन है ना, तो महाकालेश्वर जो मंदिर है बच्चों, महाकालेश्वर मंदिर तक रेलवे स्टेशन से रोपवे भी बनाया जाएगा, रोपवे भी एक बनाया जाएगा, ये भी इसका हिस्सा रहेगा, ठीक है। चलो फीफा का जो अंडर 17 महिला वर्ल्ड कप है इस बार कहां हो रहा है बच्चों? भारत में हो रहा है। और भारत अपना मैच पहला किसके साथ खेलेगा? यूएसए के साथ खेलेगा। किसके? अमेरिका के साथ खेलेगा। यूएई का शीर्ष अल्टरनेटिव मेडिसिन अवार्ड किसने जीता है बच्चों? वजाहत हुसैन। कहां के रिटायर्ड प्रोफेसर हैं? AMU Aligarh Muslim university के रिटायर्ड प्रोफेसर हैं। और इस पुरस्कार का नाम क्या है बच्चों? इसका है शेख जायद अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार। क्या? शेख जायद अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार। हाल ही में कहां तिरपनवें क्षमता निर्माण कार्यक्रम का उद्घाटन हुआ है? तो ये मसूरी में हुआ है बच्चों। कहां? मसूरी में हुआ है। और बांग्लादेश के जो थे ना, बांग्लादेश के जो ऑफिसर्स हैं उनको वहां पे ट्रेन किया जा गया है, ठीक है। उनकी कैपेसिटी बिल्डिंग का काम वहां पे किया गया है। कौन अंतरिक्ष में शूटिंग करने वाले पहले अभिनेता बनेंगे बच्चों? तो ये बनेंगे कौन? टॉम क्रूज बनेंगे बच्चों। कौन? टॉम क्रूज बनेंगे अंतरिक्ष में शूटिंग करने वाले पहले अभिनेता, ठीक है। चलो कौन बनेंगे? टॉम क्रूज बनेंगे बच्चों। कौन सा राज्य चार बागवानी स्टेट स्थापित करेगा बच्चों? चार बागवानी स्टेट स्थापित करेगा कौन सा राज्य? जल्दी बताओ। पंजाब करने वाला है। कौन सा? पंजाब राज्य जो है चार बागवानी स्टेट स्थापित करेगा। किसानों की मदद के लिए किस प्रदेश ने हिमकैड योजना शुरू की है? हिमकैड योजना जो है किसानों की मदद के लिए किस प्रदेश ने शुरू की है? जल्दी बताओ। हिमाचल प्रदेश ने शुरू की है। सिंचाई से मुख्यतः संबंधित है, सिंचाई और जल संरक्षण से संबंधित है हिमकैड जो योजना है मध्य प्रदेश के द्वारा, हिमाचल प्रदेश के द्वारा शुरू की गई है बच्चों। फुटबॉल फॉर ऑल किसका एक कार्यक्रम है? फीफा का है। किस लिए है? स्कूल के लेवल से ही जो बच्चों में फुटबॉल के प्रति जो है बच्चों, फुटबॉल के प्रति आकर्षण बढ़ाने के लिए फुटबॉल की तरफ वो प्रेरित हो।
<coughs> फुटबॉल खेलने के लिए प्रेरित हो, इसलिए जो है ये फुटबॉल फॉर ऑल कार्यक्रम शुरू किया गया है, ठीक है। फुटबॉल फॉर ऑल उड़ीसा के द्वारा, है ना। उड़ीसा के मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक। कौन है बच्चों? नवीन पटनायक, ठीक है। उड़ीसा 10 साल के लिए हॉकी का स्पॉन्सर है। किसका? जो हमारी हॉकी टीम है उसका स्पॉन्सर कौन है 10 साल के लिए? उड़ीसा राज्य है बच्चों, ठीक है। उड़ीसा में किस किस से मिलके, उड़ीसा में ही क्या हो रहा है बच्चों इस बार हॉकी का, हॉकी का जो बताओ सबसे बड़ा जो क्या है बच्चों, हॉकी का सबसे बड़ा जो स्टेडियम है भगवान बिरसा मुंडा, वो कहां पर है? हॉकी का सबसे बड़ा जो स्टेडियम है भगवान बिरसा मुंडा जो हॉकी स्टेडियम है वो कहां पर है? जल्दी से कमेंट करके बताओ बच्चों, वो कहां पर है जो उड़ीसा में हॉकी का सबसे बड़ा, सबसे बड़ा बन रहा है बच्चों? राउरकेला में, ठीक है, उड़ीसा के राउरकेला में, ध्यान रखना है। उड़ीसा के राउरकेला में भगवान बिरसा मुंडा के नाम से एक जो हॉकी स्टेडियम बन रहा है वो बच्चों बीस हजार की क्षमता है उसकी या चालीस हजार की? जल्दी बताओ। उसकी जो दर्शकों की क्षमता है बीस हजार की या चालीस हजार की? जल्दी से कमेंट करके बताओ बच्चों, बीस हजार की है या चालीस हजार की, कितनी उसकी दर्शकों की क्षमता है? जो बच्चे चालीस हजार कह रहे हैं वो गलत कह रहे हैं बच्चों, है ना, वो गलत कह रहे हैं। बीस हजार की ही क्षमता है, ठीक है, बीस हजार की क्षमता है। कितने की? बीस हजार बैठेंगे उसमें। चलो अगला क्वेश्चन है बच्चों, अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन की कमाल संभालने वाली, कमान संभालने वाली पहली यूरोपीय महिला कौन है? तो सामंथा क्रिस्टोफेरेटी है। सामंथा क्रिस्टोफेरेटी, मुझे जल्दी से बताओ किस देश की है ये, इनका देश कौन सा है? सामंथा क्रिस्टोफेरेटी, ठीक है। निकोल मान भी बनी है, वो पहली मूल अमेरिकी है, पहली मूल अमेरिकी जो कि जहां अंतरिक्ष में जाएंगी बच्चों। ये किस देश की है जल्दी बताओ बच्चों, ये कौन से देश की है? पहली यूरोपीय। जो बच्चा यूएसए कह रहा है वो तो गलत हो गया ना भाई, यूएसए यूरोपीय इसमें लिखा है यूरोपीय महिला, यानी यूरोप के किसी देश की महिला होंगी। किसकी? यूरोप की किसी देश की महिला होंगी। बिल्कुल बच्चों इटली, क्योंकि ये इटली की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री थी। इटली की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री, तो तभी तो जब ये इटली की है तभी तो पहली महिला अंतरिक्ष यात्री बनेंगी, इटली की है तभी तो बनेंगी बच्चों। तो इटली की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री थी सामंथा क्रिस्टोफेरेटी, ठीक है। अब ये अंतरिक्ष स्टेशन, जो अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन है, इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन है, उसकी कमान संभाल लेंगी, ठीक है, यानी उसकी कमांडर बन जाएंगी एक तरह से, उसकी कैप्टन, इनके कहने से होगा जो भी होगा बच्चों, ठीक है। चलो, किसने गुजरात में मोदी शैक्षिक संकुल, जिसे मोदी एजुकेशनल कॉम्प्लेक्स कहा जाएगा, उसके पहले चरण का उद्घाटन किया है? प्रधानमंत्री मोदी ने ही किया है। ये जरूरतमंद छात्रों को शिक्षा उपलब्ध कराने के क्षेत्र में काम करेगा, ठीक है, जरूरतमंद छात्रों को बच्चों। अगला क्वेश्चन है, किसने चौथे हेली इंडिया समिट का उद्घाटन किया है? पहले तो ये बताओ ये कहां किया गया है, कहां किया गया है चौथा हेली इंडिया समिट, कहां पर? हेलीकॉप्टर के प्रयोग को बढ़ावा देने के लिए, क्योंकि हेलीकॉप्टर कहां जा सकता है बच्चों? लास्ट माइल, अपने देश में लास्ट कदम पे भी जाना हो ना, लास्ट मील पे भी अगर जाना है तो हेलीकॉप्टर से वहां आप जा सकते हो, ठीक है। ये ठीक है कि भाई ये जो मंत्री हैं इनके ज्योतिरादित्य सिंधिया, लेकिन हुआ कहां? श्रीनगर जम्मू कश्मीर में। बहुत बढ़िया, श्रीनगर जम्मू कश्मीर में बच्चों, ठीक है। चलो, किस देश में हाल ही में देश के अगले चीफ जस्टिस यानी पचासवें कौन बनेंगे? बहुत महत्वपूर्ण है बच्चों, पहले बताओ जल्दी कौन थे, पहले आपको पता होना ही चाहिए, ठीक है। उनचासवें आपको पता होना चाहिए, अड़तालीसवें आपको पता होना चाहिए, पचासवें आपको पता होना चाहिए, ये चारों आपको पता होना चाहिए बच्चों, ठीक है। देखो पहले कौन थे? हरिलाल जे कानिया, है ना, हरिलाल जे कानिया, एच जे कानिया, बिल्कुल ठीक है ना। अड़तालीसवें एन वी रमन, कौन बच्चों? एन वी रमन है फोर्टी एट्थ, ठीक है। उनचासवें कौन है बच्चों? जस्टिस यू यू ललित हैं, ठीक है। और पचासवें कौन से हैं? पचासवें हो जाएंगे हमारे कौन से बच्चों? जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़, ठीक है। धनंजय यशवंत चंद्रचूड़ इनका पूरा नाम है। ये पचासवें हो जाएंगे, 9 नवंबर को चार्ज अपना ले लेंगे, है ना, 9 नवंबर, और ये 2024 तक बने रहेंगे, ठीक है, 2024 तक ये इसी पद पर बने रहेंगे बच्चों। चलो अगला क्वेश्चन है हमारा, किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री शिंजो अबे को पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया? तो 2021 का पद्म विभूषण दिया गया था शिंजो अबे को बच्चों, घोषणा कर दी गई थी। अब क्योंकि उनकी हाल ही में मृत्यु हो गई थी तो उनकी जो पत्नी है श्रीमती अकी आबे, श्रीमती अकी आबे को जापान में जो भारत के राजदूत हैं संजय कुमार वर्मा, जापान में जो भारत के राजदूत हैं ना बच्चों, जो ब्रांड एम्बेसडर हैं, तो वो जो हैं बच्चों, उन्होंने उन्होंने दिया है ये, ठीक है, उन्होंने पुरस्कार जो है उनको, उन्होंने पुरस्कार दिया है किसको? संजय सिंजे अब शिंजो आबे जी की पत्नी को। किसको? शिंजो आबे जी की पत्नी को बच्चों, ठीक है। चलो आज के सवाल देख लेते हैं। भारत ने 2022 में आईएमएफ ने आईएमएफ ने 2022 में भारत के सकल घरेलू उत्पाद में यानी जीडीपी में विकास के अनुमान को घटाकर कितना कर दिया है? जो आईएमएफ अनुमान लगाता है बच्चों, है ना, अनुमान लगाता है कि कौन सा देश किस गति से बढ़ेगा, किस गति से उन्नति करेगा, किस गति से उसकी जीडीपी बढ़ेगी। लेकिन धीरे धीरे ये अनुमान ना कई बार जैसे माहौल होता है उसके हिसाब से बदलता रहता है, ठीक है, उसके हिसाब से। तो अब जो आईएमएफ ने लेटेस्ट अपनी रिपोर्ट लेके आए वो 6.8 कर दिया है, ठीक है, 6.8। वर्ल्ड इकोनॉमी आउटलुक रिपोर्ट कौन जारी करता है? वर्ल्ड इकोनॉमी आउटलुक रिपोर्ट कौन जारी करता है? आईएमएफ, इंटरनेशनल मॉनिटरी फंड जो है बच्चों, ठीक है, जिसकी मुद्रा है एसडीआर, जिसे फुल फॉर्म होती है जिसकी स्पेशल ड्राइंग राइट्स, ठीक है, स्पेशल ड्राइंग राइट्स जिसकी फुल फॉर्म है। तो वर्ल्ड इकोनॉमी आउटलुक रिपोर्ट कौन लेके आता है? आईएमएफ लेके आता है बच्चों, ठीक है। चलो, एक प्रमुख वित्तीय संस्था है, ज्यादातर शॉर्ट टर्म लोन उपलब्ध कराती है और जो ज्यादा संकट में पड़े लोग हैं खासतौर पे उस उसके लिए बच्चों, ठीक है। चलो, तो ये है आईएमएफ में बच्चों आर्थिक संकट का जो सामना कर रहे हैं ना, है ना, गोल्डन पेपर के नाम से भी एसडीआर को जाना जाता है। बिल्कुल शुभम सही कहा आपने, गोल्डन पेपर के नाम से भी जाना जाता है बच्चों, ठीक है। गठन जो है 1945 में हुआ, 1945 में गठन हुआ और इसके एमडी कौन है? क्रिस्टालिना जॉर्जीवा, ठीक है, एमडी है ना, यानी मैनेजिंग डायरेक्टर यानी प्रबंध निदेशक कौन है? क्रिस्टालिना जॉर्जीवा। और इसकी बच्चों डिप्टी एमडी यानी उप प्रबंध निदेशक कौन है? उप प्रबंध निदेशक हैं इसकी गीता गोपीनाथ, ठीक है, गीता गोपीनाथ, ये पहली पहली ही डिप्टी एमडी है आईएमएफ की गीता गोपीनाथ। मुख्यालय वॉशिंगटन डीसी में है, वर्ल्ड बैंक का भी आईएमएफ का भी, किसका? आईएमएफ का भी और वर्ल्ड बैंक का भी, दोनों का वॉशिंगटन डीसी में है। भारत के पहले कडावुर स्लेंडर लॉरिस अभ्यारण्य, देखो बच्चों ये जो जानवर दिख रहा है ना आपको, इसका नाम है स्लेंडर लॉरिस, ठीक है, स्लेंडर लॉरिस इसका नाम है। तो ये जो है इसका अभ्यारण्य, इसका अभ्यारण्य यानी सेंचुरी, जो सेंचुरी जो होती है ना, मान लो बर्ड सेंचुरी यानी बर्ड्स जो है उनके संरक्षण के लिए, ठीक है, कोई एलिफेंट के लिए भी हो सकती है तो एलिफेंट के संरक्षण के लिए। तो इसके लिए जो कडावुर स्लेंडर लॉरिस अभ्यारण्य है बच्चों, ये जो है कहाँ, इसके संरक्षण के लिए ये कहाँ पर, ये कहाँ पर खोला गया है? ये तमिलनाडु में, ठीक है, तमिलनाडु में बच्चों, ठीक है। कौन कौन से जिले में? करूर और डिंडीगुल, दो जिले हैं, करूर और डिंडीगुल में बच्चों ये बनाया गया है, अभी नोटिफाई किया गया है। अब ये जो है ये किसके लिए, ये जो स्लेंडर लोरिस नाम का ये जो जानवर आपने छोटा सा देखा, इसके संरक्षण के लिए काम करेगा, स्पेशली इसके लिए ही बनाया गया है बच्चों, ठीक है। चलो अगला सवाल है, गैर पारंपरिक आजीविका में लड़कियों के कौशल को किस प्रमुख योजना में शामिल किया गया है? यानी बच्चों नॉन ट्रेडिशनल लाइवलीहुड, जो इस तरह का स्किल लड़कियों में डेवलप करना है जो नॉन ट्रेडिशनल है, ठीक है, जो नॉन ट्रेडिशनल तरीके से उनके लिए लाइवलीहुड यानी आजीविका कमाने के काम करेगा, तो ये किसके तहत है? ये किसके तहत? मंत्रालय तो हमने पढ़ा था, मंत्रालय हमने पढ़ा था बच्चों, ये है बेटी बचाओ बेटी बढ़ाओ, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान के तहत, ठीक है, बेची, बेटी बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान के तहत है बच्चों, ठीक है। और ये महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के अंतर्गत आता है। कौन से? महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के अंतर्गत ये पहल आती है बच्चों। पीएम डिवाइन योजना, मैंने डिवाइन की फुल फॉर्म बताई थी, उसी से आपको पता चल जाएगा किस क्षेत्र के विकास के उद्देश्य से है ये, किस क्षेत्र का विकास इसका उद्देश्य है, जल्दी बताओ। पीएम डिवाइन योजना का, पीएम का मतलब प्रधानमंत्री, डिवाइन का मतलब है development initiative for north east, development initiative for north east बच्चों, ठीक है। पीएम डीईवी मतलब development, I for initiative for north east, ठीक है बच्चों। तो ये जो स्कीम है किसके लिए है? उत्तर पूर्वी क्षेत्र के विकास के लिए। किसके? उत्तर पूर्वी क्षेत्र के लिए विकास के लिए। और इसमें क्या क्या, इसमें बच्चों भौतिक और सामाजिक जो बुनियादी ढांचा है, भौतिक बुनियादी ढांचा यानी जो पुल है, रेलवे है, इस टाइप की चीजें, और जो सामाजिक बुनियादी ढांचा यानी स्कूल भी हो सकता है ना, स्कूल भी तो चाहिए सकता है, पंचायत भी तो चाहिए सकती है बच्चों, ठीक है। तो इसके लिए छियासठ सौ करोड़ रुपए से अधिक के बच्चों अभी प्रोजेक्ट जो है मंजूर किए गए हैं। कितने के? छियासठ सौ करोड़ रुपए के प्रोजेक्ट अभी हाल ही में मंजूर किए गए हैं बच्चों, ठीक है। चलो, हाल ही में हर हर राज्य में 24 घंटे मानसिक स्वास्थ्य सेवाओं के लिए कौन सी पहल शुरू होगी? 24 घंटे। और बच्चों हर राज्य में एक सेंटर बनेगा जो स्पेशली डेडिकेटेड होगा किस चीज के लिए बच्चों? हर राज्य में एक सेंटर जो स्पेशली मानसिक स्वास्थ्य यानी मेंटल हेल्थ के लिए डेडिकेटेड होगा। एक बच्चों कॉल सेंटर भी बनेगा जहां इस तरह से संबंधित चीजों के बारे में लोग कॉल कर पाएंगे, ठीक है। एक कॉल सेंटर भी बनेगा। तो ये सारी की सारी चीजें जो है कहां होंगी बच्चों? टेलीमानस, ठीक है, टेलीमानस के तहत। कहां? टेलीमानस के तहत होंगी हर राज्य में, ठीक है। 10 अक्टूबर को क्योंकि विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस मनाया है हमने, विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस 10 अक्टूबर को बच्चों, तो जल्दी देश के प्रत्येक राज्य में एक एक टेलीमानस केंद्र शुरू होगा, ठीक है, जहां 24 घंटे सुविधाएं उपलब्ध होंगी। किसकी? मेडिकल की, मेंटल हेल्थ से संबंधित होंगी बच्चों, ठीक है, बिल्कुल। मिशन इंद्रधनुष है टीकाकरण से संबंधित। किससे? टीकाकरण से। मिशन इंद्रधनुष में जल्दी से मुझे कमेंट करके बताओ इस बार पहले स्थान पे कौन सा राज्य आया था, यानी जिसने इंद्रधनुष यानी कि टीकाकरण में विशेष जो है उपलब्धि प्राप्त की वो कौन सा राज्य था? जल्दी बताओ, मिशन इंद्रधनुष में इस बार पहले नंबर पे कौन सा राज्य था? हिमाचल प्रदेश नहीं था, उड़ीसा था। बिल्कुल सुशील कुमार ने सबसे पहले जवाब दिया भाई, इस पहले कौन थे बच्चों? कौन? उड़ीसा राज्य। उड़ीसा राज्य पहले नंबर पे आया था। अंतर्राष्ट्रीय आपदा न्यूनीकरण दिवस, कोई भी जो आपदा है उसे कैसे कम से कम किया जा सकता है, किसी आपदा के जोखिम को, यानी कोई बहुत बड़ी प्रलय टाइप मान लो, है ना, किसी आपदा के जोखिम को कैसे कम किया जा सकता है, कैसे उससे बचाव किया जा सकता है, इस बारे में जागरूकता फैलाने का काम करता है कौन सा बच्चों? इंटरनेशनल डिजास्टर रिडक्शन डे। जो भी डिजास्टर आएगा उसे कैसे हम, हम क्या कर सकते हैं बच्चों, कैसे रिड्यूस कर सकते हैं, कैसे उसमें रिडक्शन कर सकते हैं, कैसे उसमें कमी कर सकते हैं। तो ये जो है 13 अक्टूबर को मनाया जाता है। कब? 13 अक्टूबर को ये मनाया जाता है। हाल ही में किस भारतीय जहाज ने इब्सा मार सेवंथ में भाग लिया। पहले ये बताओ मुझे इसमें कौन कौन से देश हिस्सा लेते हैं, ठीक है, कौन कौन से देश इसमें हिस्सा लेते हैं। ये ठीक है कि भाई इसमें एक भारतीय, ये ये क्या है बच्चों, एक समुद्री युद्ध अभ्यास है, तो इसमें भारत का कोई ना कोई जहाज हिस्सा लेगा, कोई ना कोई जहाज ही तो हिस्सा लेगा, और वो है कौन सा, आईएनएस तरकश। तरकश ने हिस्सा लिया, बिल्कुल ठीक है, लेकिन कौन कौन से देश इसमें हिस्सा लेते हैं, जल्दी से कमेंट करके बताओ, कौन बच्चा बता सकता है कौन कौन से देश इसमें हिस्सा लेते हैं। देखो बच्चों, एक संगठन है इब्सा, इब्सा एक संगठन है, तो इब्सा का मतलब है I India B Brazil South Africa, ठीक है, India Brazil South Africa, India Brazil South Africa, India Brazil South Africa. और ये अभ्यास है मैरीन अभ्यास, कौन सा है, मरीन, यानी कि समुद्र से संबंधित है। तो इसमें तीन हिस्सा लेते हैं बच्चों, India Brazil South Africa, IBSA, ठीक है, इंडिया ब्राजील साउथ अफ्रीका। तो इसका सातवां संस्करण हुआ है, इब्सा का कौन सा सातवां संस्करण हुआ है बच्चों, और 10 से 12 अक्टूबर तक हुआ, और सातवें संस्करण में हिस्सा लिया भारत की तरफ से आईएनएस तरकस ने। पिछला संस्करण 2018 में हुआ था, इसलिए आप लोगों को इसका ज्यादा पता नहीं है, है ना। आपने पढ़ा है डस्टलिक उज्बेकिस्तान का, आपने पढ़ा है इंद्र भारत और रूस के बीच में, क्योंकि इंद्र देवता बहुत जल्दी रूस जाते हैं, तो भारत और रूस के बीच में। अजय वारियर आपने पढ़ा है बच्चों, भारत और किसके, ब्रिटेन के बीच में। कोंकण शक्ति आपने पढ़ा है भारत और ब्रिटेन के बीच में। मित्र शक्ति आपने पढ़ा है भारत और बांग्लादेश के बीच में, भारत और श्रीलंका के बीच में बच्चों। और संप्रीति युद्ध अभ्यास आपने पढ़ा है भारत और बांग्लादेश के बीच में, लेकिन ये नहीं पढ़ा होगा, ठीक है, क्यों? क्योंकि ये 2018 में पिछला हुआ था बच्चों, ठीक है। चलो अगला सवाल है, हाल ही में समुद्री विवाद पर इजराइल और किस देश ने एक ऐतिहासिक समझौता किया है बच्चों? इजराइल का देखो बहुत देशों के साथ विवाद है वैसे तो, है ना, क्योंकि इजराइल जो है, जो आसपास से घिरा हुआ है, वो ऐसे कंट्रीज से घिरा हुआ है जिनकी सोच इजराइल के साथ मैच नहीं करती है ना। चलो, तो जब ऐसा कोई पड़ोसी होता है ना जिसके साथ आपकी क्या सोच मैच नहीं करती, तो विवाद होना क्या है, संभावित होता है, जरूर होता है फिर विवाद, ठीक है। तो इजराइल और किस देश के बीच में, लेबनान। इजराइल और लेबनान की जो सीमा थी बच्चों, उसमें जो जल सीमा पे पंगा चल रहा था ना, वो उस पे एक समझौता हुआ है ऐतिहासिक, ठीक है, एक समझौता हुआ है ऐतिहासिक। हाल ही में किसने 2022 जापान ओपन पुरुष एकल खिताब टेनिस में, ठीक है, टेनिस में जापान ओपन किसने जीता है? टेनिस में जापान ओपन हाल ही में किसने जीता है? तो ये जीता है, जल्दी बताओ, क्या ए ने या बी ने? देखो सी और डी ने तो नहीं जीता, ये जीता है टेलर फ्रिट्ज ने बच्चों, ठीक है। टेलर फ्रिट्ज जापान ओपन है ना भाई, जापान का जो टेलर आता है ना, जापान का जो टेलर आता है उसके कपड़े बिल्कुल फिट आते हैं। कैसे आते हैं? जापान के टेलर के कपड़े बिल्कुल फिट आते हैं, ध्यान रखना, ठीक है। तो जापान ओपन जो टेनिस टूर्नामेंट जीता है वो टेलर फ्रिट्ज ने जीता है, और ये कहाँ के हैं? ये खुद अमेरिका के हैं। भारतीय निवेशकों की मदद के लिए किस देश में एक फास्ट ट्रैक तंत्र यानी फास्ट ट्रैक मैकेनिज्म, यानी जो भी समस्याएं भारत में जो लोग पैसा लगाते हैं, ठीक है, एफडीआई यानी कि फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट किस कैसे आता है कि जब कोई विदेशी जो व्यक्ति है भारत में किसी भी क्षेत्र में पैसा लगाता है तो उसे बोला जाता है एफडीआई बच्चों। तो क्योंकि यूएई से हमें क्या करना है, बहुत सारा पैसा निवेश करवाना है। यूएई भी देखेगा कि किन किन क्षेत्रों में भारत में अच्छी संभावना है जहां आगे को उन्हें प्रॉफिट मिलेगा, तो वो पैसे लगाएंगे, अपने आप ही लगाएंगे, ठीक है। चलो, लेकिन कब लगाएंगे? जब उन्हें यहां पे समस्या नहीं आएगी, है ना। तो समस्याओं को निपटाने के लिए अगर कोई भी दिक्कत उन्हें आती है बच्चों तो क्या होगा, उसके लिए एक फास्ट ट्रैक मैकेनिज्म स्थापित किया जाएगा जिससे कि कोई भी समस्या आती है तो उसे जल्दी से जल्दी जो है उसको टैकल किया जा सके ना। कोई भी आदमी झंझट में पड़ना नहीं चाहता ना। अगर ऐसा हो जाए कि भाई एक जगह तो मुझे आसानी से एक बिजनेस शुरू होने को हो रहा है और दूसरी जगह बच्चों आसानी नहीं है, यानी वहां पे जैसे ही मैंने बिजनेस शुरू किया अगले ही दिन दो तीन भाई आ गए, भाई को हफ्ता देने का, अरे भाई हफ्ता तो अभी बिजनेस को हुआ भी नहीं है, कहाँ से हफ्ता दे दूं तुझे, ठीक है। तो अगर ऐसा है इस तरह से कोई भी समस्या, ये तो मैंने नॉर्मल एक बताया, लेकिन ये किसी भी तरह की कोई समस्या है, कोई ज़मीन खरीदने में समस्या आ रही हो, मान लो वो कंपनी खोलना चाह रहे हो, ठीक है, या किसी और लाइसेंस में समस्या आ रही हो, या किसी और चीज़ में आ रही हो, तो उन सबको निपटाने के लिए क्या है, यूएई का, यूएई के अगर लोग हमारे यहाँ क्या करेंगे, कोई भी इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो उन्हें निपटाने के लिए उनकी समस्याओं को एक फास्ट ट्रैक मैकेनिज्म स्थापित किया जाएगा बच्चों, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हिमाचल प्रदेश के किस जिले में दो जल विद्युत परियोजनाओं की आधारशिला रखी है? दो नई जल विद्युत परियोजनाएं जो शुरू की हैं तो हिमाचल प्रदेश में शुरू की हैं, कहां पे? चंबा जिले में, ठीक है, चंबा जिले में। जल्दी बताओ, क्या हिमाचल की चंबा, क्या चंबा चप्पल को, क्या चंबा चप्पल को जीआई टैग मिला था? क्या चंबा चप्पल को जीआई टैग मिला था? जल्दी से कमेंट करके बताओ, यस या नो, जल्दी से एक बार बताओ बच्चों, चंबा चप्पल को जीआई टैग मिला था क्या हाल ही में? बिल्कुल मिला था बच्चों ना। सौवां, सौवां हर घर जिला बना था क्या हिमाचल प्रदेश का चंबा? क्या सौवां हर घर जिला बना था ये? जल्दी बताओ, क्या ये सौवां हर घर जिला बना था? हर घर जिला बना था बच्चों ये जो है, जल्दी से कमेंट करके बताओ, क्या सोमा हर घर जिला बना था? बिल्कुल बना था बच्चों, ठीक है। चलो तो चंबा के बारे में दो बात हो गई। हाल ही में गुजरात के सूरत में राष्ट्रीय खेलों के समापन में कौन सर्वश्रेष्ठ पुरुष खिलाड़ी रहे? देखो बच्चों नेशनल गेम्स हो गए, ठीक है, सर्विसेज यानी सेना, सर्विसेज बोला जाता है सेनाओं को संयुक्त रूप से, ठीक है, सेनाओं को संयुक्त रूप से सर्विसेज बोला जाता है। तो पहले नंबर पे इसमें कौन रहा है पदक के मामले में? सर्विसेज, ठीक है, सर्विसेज ने सबसे ज्यादा पदक जीते हैं, पदक तालिका में पहले नंबर पे है। दूसरे नंबर पे पदक तालिका में महाराष्ट्र है। कौन है बच्चों? महाराष्ट्र है दूसरे नंबर पे, ठीक है। तो सर्विसेज ने पहले नंबर पे जीते हैं, दूसरे नंबर पे पदक जीते हैं किसने? महाराष्ट्र ने बच्चों, ठीक है। तो इसमें साजन प्रकाश जो है, साजन प्रकाश को क्या मिला है बच्चों? बेस्ट पुरुष खिलाड़ी का अवार्ड मिला है, ठीक है। और बेस्ट महिला का हर्षिका रामचंद्रन, हर्षिका रामचंद्रन बच्चों। साजन प्रकाश केरल के हैं, सर्वश्रेष्ठ पुरुष खिलाड़ी हैं। हर्षिका रामचंद्रन कर्नाटक की हैं, सर्वश्रेष्ठ महिला खिलाड़ी हैं। आज के लिए आपका एक सवाल ये रहेगा कि ये दोनों किस खेल से जुड़े हुए हैं, ठीक है। सवाल है किस खेल से ये दोनों जुड़े हुए हैं, दोनों का नाम लिख के किस खेल से ना, ऑफलाइन कमेंट बताइएगा, है ना। ऑफलाइन कमेंट में मैं देखूंगा किसका सही है किसका गलत बच्चों, ठीक है। दोनों का बताना है ना। साजन प्रकाश को तो ज्यादातर लोग जानते हैं जी तैराकी, दूसरा भी बताना है बच्चों, ठीक है। चलो, गुजरात के सूरत में राष्ट्रीय खेलों का समापन हुआ है बच्चों, ठीक है। और इकसठ स्वर्ण के साथ सेवा यानी सर्विसेज यानी सेना, सेना में कहो आप इसे, सेना लिखो, ठीक है। सेना जो है नहीं सर्विसेज पदक तालिका में शीर्ष पे रहा है बच्चों, ठीक है। चलो, ये है साजन प्रकाश। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में असमानता सूचकांक को कम करने की प्रतिबद्धता में कौन सा देश सबसे ऊपर है? जो किसी भी तरह की असमानता है, इनइक्वालिटी है बच्चों, उसको कम करने के लिए जिन देशों ने प्रयास किए हैं उसमें पहले नंबर पे कौन सा देश आया है? पहले नंबर पे नॉर्वे आया है बच्चों, ठीक है, नॉर्वे आया है पहले नंबर पे। जल्दी बताओ, क्या नॉर्वे डेमोक्रेसी इंडेक्स में भी पहले नंबर पे आया था? क्या डेमोक्रेसी इंडेक्स में भी आया था? क्या प्रेस फ्रीडम इंडेक्स यानी प्रेस की स्वतंत्रता, प्रेस की स्वतंत्रता में भी पहले नंबर पे आया था? प्रेस फ्रीडम इंडेक्स है ना, नंबर दो ये हो गया। नंबर तीन मुझे बताओ, क्या नॉर्वे को पीछे छोड़ के इस बार स्विट्जरलैंड बन गया है पहले नंबर पे? स्विट्जरलैंड पहले नंबर पे पहुंच गया है नॉर्वे को पीछे छोड़ के, किसमें? ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में। ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में क्या पहले नंबर पे स्विट्जरलैंड पहुंच गया है? किसकी बजाय? नॉर्वे को पीछे छोड़ के बच्चों, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में। क्या तीनों सही हैं? कोई सा गलत तो नहीं लग रहा आपको? कोई सी चीज गलत लग रही हो तो जल्दी बताओ, कोई सी चीज इनमें से आपको गलत लग रही हो तो जल्दी बताओ बच्चों। हाँ, तीनों चीज ठीक है ना। नॉर्वे प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में भी, और प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में भारत कौन से स्थान पे आया जरा बताना। प्रेस की स्वतंत्रता। डेमोक्रेसी इंडेक्स में आपको होगे जी छियालीसवें नंबर पे आया भारत। डेमोक्रेसी इंडेक्स जो लेटेस्ट है उसमें छियालीसवें नंबर पे भारत, ऐसे ही कह रहे हो?
ठीक है, गलत? 150 है ना। प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में भारत 150वें नंबर पे है और एचडीआई में भारत 132वें नंबर पे है। किस पे है? 132वें नंबर पे। बिल्कुल मैक्सिमम बच्चों को पता है, मैक्सिमम बच्चों को बिल्कुल करेक्ट पता है बच्चों, ठीक है। चलो, हाल ही में किसने भारत में flexi fuel strong hybrid electric vehicles, hybrid electric vehicles यानी हाइब्रिड का मतलब है जो केवल एक चीज से चलने वाले ना हो बच्चों, ठीक है, एक से ज्यादा चीजों से वो बच्चों चल सके, ठीक है। इसमें अपनी तरह की पहली पायलट प्रोजेक्ट का शुभारंभ किया है। पायलट प्रोजेक्ट यानी वो चलेंगे, उसमें क्या होगा कि ऐसे व्हीकल जो इलेक्ट्रिक तरीके से भी चल सकते हैं, जो पेट्रोल से भी चल सकते हैं, और ऐसे पेट्रोल से भी जिसमें 20% से लेके 100% तक भी एथेनॉल हो, 100% तक एथेनॉल हो 20% से लेके बच्चों। इन तीनों तरीके से चलाने के लिए एक पायलट प्रोजेक्ट जो है शुरू किया गया है, नितिन गडकरी जी ने शुभारंभ किया है और वैसे टोयोटा ने चलाया है। किसने? कंपनी जो है टोयोटा है ना। अगर ये देखना चाह रहे हैं कि सब चीजों से चलने वाला भी कोई इंजन वो बना सकते हैं, कोई व्हीकल बना सकते हैं या नहीं बना सकते बच्चों, ठीक है। अगला सवाल है हमारा, हाल ही में किसने लोकनायक जयप्रकाश नारायण, बच्चों जो लड़े किनके लिए? दलितों के उत्थान के लिए, पिछड़े लोगों के उत्थान के लिए, लोकनायक जयप्रकाश नारायण, जिन्हें जिन्हें बच्चों ज्यादा फेमस नाम जेपी नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, उनकी एक 14 फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया गया है। बिहार में उनकी एक 14 फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया गया है, जो है हमारे गृह मंत्री अमित शाह, उन्होंने किया है बच्चों। कौन से जिले में? सारण जिले में। सारण जिले में लोकनायक जयप्रकाश जी की 14 फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया गया है, उनकी जयंती पर किया गया है, है ना बच्चों, कहां? उनकी जयंती पर, ठीक है। चलो, जेपी के नाम से इन्हें जाना जाता है। स्वतंत्र कार्यकर्ता थे, सिद्धांतवादी थे, समाजवादी और राजनीतिक, यानी सबको समान लाने के लिए जिन्होंने प्रयास किया बच्चों, है ना। 1999 में मरणोपरांत भारत रत्न से उन्हें सम्मानित किया गया, ठीक है, 1999 में बच्चों। जल्दी से एक बार रिवीजन देखेंगे। आईएमएफ ने 2022 में भारत के सकल घरेलू उत्पाद में विकास के अनुमान को घटाकर कितना कर दिया है? 6.8 बच्चों, है ना। वर्ल्ड इकोनॉमी आउटलुक रिपोर्ट जो है कौन जारी करता है? आईएमएफ इसे जारी करता है बच्चों। आईएमएफ का गठन कब हुआ? 1945 में हुआ। इसकी एमडी कौन है? क्रिस्टालिना जॉर्जीवा है। इसकी पहली, पहली महिला एमडी कौन थी? जल्दी बताओ। पहली महिला प्रबंध निदेशक, इसकी पहली महिला प्रबंध निदेशक कौन थी? ये क्वेश्चन तो एक स्टैटिक का क्वेश्चन है, कभी भी बन सकता है। पहली महिला गीता गोपीनाथ तो बच्चों डिप्टी एमडी है, मैंने तो पहली प्रबंध निदेशक ही पूछा है। आप सवाल को ध्यान से नहीं देखते हो। अभी 7 बजे ना एक मैं लिंक शेयर करूंगा एक वीडियो का, है ना, कुछ चीजें जो आपकी जरूरत की हैं, 5 मिनट की 7 मिनट की वीडियो रहेगी, अगर हो सके तो देख लेना, है ना, ना हो तो कोई बात नहीं है। अभी जो टेलीग्राम चैनल में लिंक शेयर करूंगा मैं, पर कौन सी गलती हम बार बार करते हैं वो आपको पता चलेगा वहां से।
देखो बच्चों, क्रिस्टीना लिगार्ड, क्रिस्टीना लिगार्ड थी। कौन थी बच्चों? क्रिस्टीना लिगार्ड या लिगार्ड है ना, क्रिस्टीना लेगार्ड या लिगार्ड नाम से लिखाएगा। वो थी पहली आईएमएफ की महिला प्रबंध निदेशक, ठीक है, महिला प्रबंध निदेशक यानी पहली थी। ये दूसरी है क्रिस्टालिना जॉर्जीवा। अगर डिप्टी एमडी की बात करें तो वो पहले नंबर पे कौन है? गीता गोपीनाथ है। कौन है? गीता गोपीनाथ है बच्चों, ठीक है। किस राज्य के, किस राज्य ने भारत के पहले कडावुर स्लेंडर लॉरिस अभ्यारण्य की घोषणा की है? तमिलनाडु ने की है। किसने? तमिलनाडु ने। गैर पारंपरिक आजीविका में लड़कियों के कौशल को किस प्रमुख योजना में शामिल किया गया है? बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ में शामिल किया गया है। पीएम डिवाइन योजना किस क्षेत्र की है? उत्तर पूर्व की। हाल ही में इसके लिए कितना बजट जो है, कितने करोड़ रुपए का बजट मंजूर किया गया? छियासठ सौ करोड़ रुपए इसके लिए आवंटित किए गए हैं बच्चों हाल ही में, और जो इसमें तेरह हजार से अधिक प्रोजेक्ट जिसमें चलेंगे बच्चों, ठीक है। उत्तर पूर्वी हर राज्य में 24 घंटे मानसिक स्वास्थ्य सेवाएं के लिए कौन सी पहल शुरू की है? टेलीमानस। क्या हर राज्य, हर राज्य में एक सेंटर बनाया जाएगा? बिल्कुल बनाया जाएगा। क्या सुविधाएं 24 घंटे मिलेंगी? बिल्कुल मिलेंगी बच्चों, है ना। क्या ये मानसिक स्वास्थ्य से संबंधित है? बिल्कुल मानसिक स्वास्थ्य से संबंधित है बच्चों, ठीक है। चलो अगला सवाल है हमारा कि अंतर्राष्ट्रीय आपदा न्यूनीकरण दिवस यानी इंटरनेशनल डिजास्टर रिडक्शन डे कब मनाया जाता है? ये 13 अक्टूबर को। कब? 13 अक्टूबर को मनाया जाता है। किस भारतीय समुद्री जहाज ने इब्सा मार सेवंथ में भाग लिया? इब्सा मार सेवंथ में भाग लिया है किस भारतीय समुद्री जहाज ने? आईएनएस तरकश ने लिया है। किसने? आईएनएस तरकश ने लिया है बच्चों, ठीक है। इब्सा मार किस किस के बीच में होता है? इंडिया, ब्राजील, साउथ अफ्रीका। कौन सा संस्करण हुआ है? सातवां हुआ है। इससे पहले कब हुआ था? 2018 में हुआ था बच्चों, ठीक है, इससे पहले 2018 में हुआ था। समुद्री विवाद पर इजराइल और किस देश ने एक ऐतिहासिक समझौता किया है? लेबनान ने किया है बच्चों, ठीक है। ये जो आयरन डोम है किसका मिसाइल डिफेंस सिस्टम है? इजराइल का मिसाइल डिफेंस सिस्टम है बच्चों, ठीक है। येर लेपिड किस देश के प्रधानमंत्री हैं? इजराइल के प्रधानमंत्री हैं बच्चों, ठीक है। भारत और इजराइल ने अभी 2022 में दोस्ती के कितने साल पूरे किए? 30 साल, है ना। और एक लोगो भी जारी किया है ना, लोगो भी जारी किया था 30 साल पूरे होने पे, क्योंकि भारत और इजराइल के बीच संबंध स्थापित हुए उन्नीस सौ बानवे में। कब? 1992 में बच्चों, ठीक है। ये सारे के सारे सवाल आपको याद रखने हैं। किसने 2022 जापान ओपन पुरुष टेनिस टूर्नामेंट जीता है? ठीक है, तो बच्चों टेलर कपड़े फिट है ना, टेलर फ्रिट्ज, टेलर फ्रिट्ज जो है अमेरिका के, उन्होंने जीता। भारतीय निवेशकों की मदद के लिए किस देश में एक फास्ट ट्रैक इस जो है बच्चों फास्ट ट्रैक मैकेनिज्म स्थापित किया जाएगा? संयुक्त अरब अमीरात में किया जाएगा। प्रधानमंत्री मोदी ने हिमाचल प्रदेश के किस जिले में दो जल विद्युत परियोजनाओं की आधारशिला रखी है? तो वो रखी है बच्चों कहां पे? चंबा जिले में रखी है। कहां? चंबा।
गुजरात के सूरत में राष्ट्रीय खेल जो समाप्त हुए, बेस्ट पुरुष खिलाड़ी कौन है? साजन प्रकाश हैं। बेस्ट महिला खिलाड़ी कौन है? हर्षिका रामचंद्रन है। किसने जीता है बच्चों सबसे ज्यादा पदक? सेवा यानी सर्विसेज या सेना नाम से आएगा, आपको बताना है, ठीक है। चलो, या सेना नाम से आएगा। असमानता सूचकांक को कम करने की प्रतिबद्धता में कौन सा देश सबसे ऊपर है? नॉर्वे सबसे ऊपर है, जिसने असमानता को कम करने के लिए सबसे ज्यादा प्रयास किए बच्चों, ठीक है। भारत में flexi fuel strong hybrid electric vehicles पर पहली पायलट परियोजना का शुभारंभ किसने किया है? तो नितिन गडकरी जी ने किया है बच्चों। लोकनायक जयप्रकाश नारायण की चौदह फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण कहाँ किया गया है? तो बच्चों वो बिहार में सारण जिले में किया गया है। किसने किया है? जो हमारे गृह मंत्री हैं अमित शाह, उन्होंने किया है, ठीक है बच्चों। अक्टूबर के पांच सात सवाल देखो। वायुसेना के प्रमुख कौन है? आदर्श वाक्य क्या है? तो F I H women's rising star of the year, तीनों महत्वपूर्ण सवाल हैं। तो देखो वायुसेना प्रमुख आपको पता ही है विवेक राम चौधरी, इनका पूरा नाम है। क्या है? Vivek Ram Chaudhary. Touch the sky with glory, ये वायुसेना का आदर्श वाक्य है। Touch the sky with glory, आपको बस देख के याद आ जाए, याद रहे ना रहे, देख के याद आ जाना चाहिए बच्चों आपको वहां पे, ठीक है। और मुमताज खान जो हैं, जो हमारा बच्चों अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ है, उसकी महिलाओं में rising star of the year Mumtaz Khan है, ठीक है। उसमें बच्चों पी आर श्रीजेश जो है बेस्ट पुरुष गोलकीपर है। ये अंतर्राष्ट्रीय है, भारत के अवार्ड नहीं है, ध्यान रखना, ये अंतर्राष्ट्रीय अवार्ड है। P R Sreejesh best goalkeeper, Savita Punia महिलाओं में बेस्ट गोलकीपर बच्चों सविता पूनिया, और बेस्ट पुरुष खिलाड़ी हैं हरमनप्रीत सिंह, है ना, बेस्ट पुरुष खिलाड़ी हरमनप्रीत सिंह है बच्चों, ठीक है। डब्ल्यू एच ओ के कार्यकारी बोर्ड में जो अमेरिका के एक भारतवंशी प्रतिनिधि बने हैं, डब्ल्यू एच ओ का जो एग्जीक्यूटिव बोर्ड है उसमें अमेरिका में बच्चों, अमेरिका ने अपनी तरफ से जो रिप्रेजेंटेटिव भेजे वो भारत के मूल के हैं। किसके हैं? भारत के मूल के हैं। क्या उनका नाम विवेक मूर्ति है? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ बच्चों। 2022 में जो इंटरनेशनल सोलर अलायंस है, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन गठबंधन है, उसकी पांचवी सभा का आयोजन कहाँ किया गया है? मेजबान भारत है क्या? भारत है क्या? दिल्ली में आयोजित की गई है क्या ये सभा? क्या दिल्ली में की गई है बच्चों? और पी ट्वेंटी सम्मेलन 2020 में जो बच्चों 2022 में जो पी ट्वेंटी सम्मेलन हुआ है, यानी जी ट्वेंटी जो जी ट्वेंटी जो देश होते हैं ना बच्चों, जी ट्वेंटी देशों की जो संसद है उनके सांसदों का सम्मेलन है पी ट्वेंटी, ठीक है। तो इंडोनेशिया के जकार्ता में, कहां? इंडोनेशिया के जकार्ता में हुआ है, ठीक है। चलो, शांति का नोबेल किसने जीता है? तो शांति का जीता है बच्चों एलेस बियालियात्स्की, बेलारूस के हैं। एलेस बियालियात्स्की यहां पर बेलारूस में मानव अधिकारों के लिए काम करते हैं बच्चों, ठीक है।
मानव अधिकारों के लिए काम करने वाले हैं ये एल एस बियालियात्स्की, ठीक है। मेमोरियल एक क्या है, संगठन है जो रूसी मानव अधिकार संगठन है, जो रूस में मानव अधिकारों के लिए काम करता है बच्चों। और सेंटर फॉर सिविल लिबर्टीज ये यूक्रेनी संगठन है, कहाँ का है, यूक्रेनी। इन तीनों को मिलाकर दिया गया है, ठीक है, इन तीनों को मिलाकर बच्चों दिया गया है। आज के सवाल, द मैवरिक इफेक्ट नामक पुस्तक किसने लिखी है? अमीश त्रिपाठी, उर्जित पटेल, नीना राय या हरीश मेहता बच्चों। दूसरा, किस राज्य की सरकार ने आपातकाल के दौरान जनता के लिए कावल उथपी ऐप लॉन्च किया है? सिक्किम, तमिलनाडु, दिल्ली, पश्चिम बंगाल बच्चों। किस राज्य में सरहुल उत्सव मनाया गया? सिक्किम, झारखंड, गोवा या गुजरात में। चौथा, भारत के राष्ट्रपति ने किस आईएनएस को प्रतिष्ठित प्रेसिडेंट्स कलर प्रदान किया है बच्चों? आईएनएस विक्रांत को, आईएनएस रणवीर को, आईएनएस अरिहंत को या आईएनएस वलसुरा को। और बच्चों ग्रैमी अवार्ड जीतने वाली पहली पाकिस्तानी महिला गायक कौन बन गई है? ये पांच में से आपको बताना है। आरडब्ल्यू Current Affairs हमारा टेलीग्राम चैनल है जो आपको ज्वाइन करना है। पीडीएफ मिलेंगी आपको, क्विज मिलेंगे, इंपॉर्टेंट वीडियोज के क्या मिलेंगे साथ में, इंपॉर्टेंट वीडियोज के आपको मिलेंगे बच्चों। क्या जल्दी बताओ क्या मिलेंगे, लिंक शेयर हो जाएंगे, ठीक है। इसके अलावा बच्चों आज शाम को, क्योंकि आप ज्यादातर ssc cgl के बच्चे हो और सीजीएल में डेढ़ साल तक का भी पूछा जाता है, सीएचएसएल में, एमटीएस में भी डेढ़ साल तक का पूछा जाता है बच्चों, ठीक है। तो इसलिए जो october 2021 से, october 2021 से और दिसंबर 2021, यानी ये जो तीन महीने थे पिछले साल के, बाकी तो मैंने मंथली बना रखा है लेकिन इसमें कुछ बदलाव हो गए हैं, कुछ सवाल अब काम के नहीं रहे, तो ये लगभग एक से डेढ़ घंटे के अंदर की क्लास होगी, तीनों महीने इसमें निपटाए जाएंगे। तो मुझे उम्मीद है आप सारे के सारे बच्चे शाम को ज्वाइन करेंगे बच्चों। लिंक मैं आपको आरडब्ल्यू Current Affairs में शेयर कर दूंगा कि क्या टाइम है इसका, ठीक है। अभी के लिए इतना ही बच्चों, और शाम को मिलते हैं। आज आप ले लेना एक क्लास है ना, अगर मैं किसी चीज़ के लिए कह रहा हूँ इसका मतलब आपके लिए ज़रूरी है, वरना तो कहता नहीं, ठीक है। अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।